नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आज की इंपॉर्टेंट और प्रैक्टिकल वीडियो में। छोटा सा वीडियो बट बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो जहां पर आपके साथ डिस्कस करने वाला हूं कि E-Invoice कब बनाना है और E-Invoice को कब नहीं बनाना है। ये बात उनके लिए हो रही है जिनके ऊपर E-Invoice एप्लीकेबल हो चुका है, बट उनको भी सभी ट्रांजैक्शंस के ऊपर E-Invoice नहीं बनाना है। तो बीइंग एन अकाउंटेंट हमें ये पता होना बहुत ज़रूरी है कि किन ट्रांजैक्शनों पे E-Invoice बनाना है और किन ट्रांजैक्शनों पे E-Invoice को नहीं बनाना है। तो पूरा वीडियो बहुत ध्यान से देखिएगा, इंपॉर्टेंट और छोटा सा वीडियो है। फटाफट से वीडियो की शुरुआत कर लेते हैं और सबसे पहले समझते हैं, जैसा कि रिसेंटली अभी नोटिफिकेशन आया, नोटिफिकेशन नंबर 10/2023, जहां पर E-Invoice की जो लिमिट है, जो टर्नओवर की लिमिट है, उसको 10 करोड़ रुपए से घटा के 5 करोड़ रुपए कर दिया गया है। अगर आपका फाइनेंशियल ईयर 17-18 से लेके फाइनेंशियल ईयर 22-23 तक किसी भी फाइनेंशियल ईयर में अगर आपका टर्नओवर 5 सीआर को क्रॉस करता है, उसमें taxable supply, exempted supply, non GST supply, nil rated supply सभी इंक्लूड है। और इसके अलावा अगर आपका एक ही पेन के ऊपर दो जीएसटीएन है, मतलब एक ही पेन के ऊपर मल्टीपल जीएसटीएन है, उनको भी टर्नओवर को कैलकुलेट करते समय उसको इंक्लूड किया जाएगा, उनको काउंट किया जाएगा। तो अगर इन सभी कंडीशनों में अगर आपका टर्नओवर 17-18 से लेके फाइनेंशियल ईयर 22-23 तक किसी भी फाइनेंशियल ईयर में अगर 5 करोड़ रुपए को क्रॉस करता है, तो अगस्त 2023 से, 1 अगस्त 2023 से आपके लिए E-Invoice बनाना मैंडेटरी हो गया है। तो E-Invoice बनाना तो मैंडेटरी हो गया है, बट जिनके ऊपर E-Invoice एप्लीकेबल होता है उन सभी को E-Invoice नहीं बनाना होता, मतलब सभी ट्रांजैक्शंस के ऊपर E-Invoice नहीं बनाना होता। तो आज की वीडियो में हम यही समझने वाले हैं कि किन ट्रांजैक्शन पे E-Invoice बनाना है और किन ट्रांजैक्शन पे E-Invoice को नहीं बनाना है। तो सबसे पहले समझेंगे कि किन ट्रांजैक्शनों पे आपको E-Invoice को बनाना है। तो सबसे पहली बात कि जितने भी बी टू बी ट्रांजैक्शन है, बी टू बी मतलब बिजनेस टू बिजनेस, जब आप किसी रजिस्टर्ड टैक्स पेयर को सप्लाई करते हो, चाहे वो गुड्स की करते हो चाहे वो सर्विसेज की करते हो, आपको E-Invoice को बनाना है अगर आपके ऊपर E-Invoice एप्लीकेबल हो चुका है तो। इसके अलावा उन्हीं टैक्स इनवॉइसेस के अगेंस्ट में अगर आपने कोई क्रेडिट नोट या डेबिट नोट को इशू करा है तो उसके अगेंस्ट में भी आपको E-Invoice को बनाना है। ध्यान रहे यहाँ पर जो भी आपने टैक्स इनवॉइस काटा है उसके अगेंस्ट में अगर आप कोई डेबिट नोट और क्रेडिट नोट इशू कर रहे हो तब आपको E-Invoice को बनाना है। अगर कोई आप सेकेंडरी डिस्काउंट दे रहे हो, अगर आप कोई फाइनेंशियल क्रेडिट नोट या डेबिट नोट दे रहे हो, तब आपको E-Invoice को नहीं बनाना है। इसके अलावा अगर आप स्पेशल इकोनॉमिक जोन के अंदर अगर सप्लाई करते हो, एक्सपोर्ट करते हो, तब भी आपको E-Invoice को बनाना है। आप एक्सपोर्ट करते हो तब भी आपको E-Invoice को बनाना है, विद और विदाउट पेमेंट करते हो, दोनों ही कंडीशन में आपको E-Invoice को बनाना है। इसके अलावा अगर डीम्ड एक्सपोर्ट करते हो तो भी E-Invoice को बनाना है। और सबसे इंपॉर्टेंट आरसीएम ट्रांजैक्शन के ऊपर under section nine three, under section nine three के अंदर वो वाली सर्विसेज आती हैं जिसमें गवर्नमेंट नोटिफाइड करती है कि इन सर्विसेज के ऊपर आरसीएम एप्लीकेबल है, जैसे कि जीटीए, and legal services. तो ये वो कंडीशंस हैं, ये वो ट्रांजैक्शंस हैं जिनके ऊपर आपको E-Invoice को बनाना है। बी टू बी ट्रांजैक्शन के ऊपर E-Invoice को बनाना है, बी टू बी से रिलेटेड आपके क्रेडिट नोट है, डेबिट नोट है, उनके ऊपर E-Invoice को बनाना है, एक्सपोर्ट वाली कंडीशन में E-Invoice को बनाना है, और आरसीएम अगर आप अंडर सेक्शन नाइन थ्री तो भी आपको E-Invoice को बनाना है। और अब बड़ी कमाल की बात कि E-Invoice को कब नहीं बनाना है, तो ध्यान रखें कि सभी ट्रांजैक्शनों पे E-Invoice को नहीं बनाना है। अगर आप बी टू सी की सेल करते हो और आपका टर्नओवर पिछले फाइनेंशियल ईयर्स में सेवनटीन एटीन से लेकर ट्वेंटी टू ट्वेंटी थ्री तक किसी भी फाइनेंशियल में अगर पाँच करोड़ रुपए का क्रॉस कर चुका है, मतलब आपके ऊपर E-Invoice एप्लीकेबल हो चुका है, फिर भी आपको E-Invoice को नहीं बनाना है अगर आपकी बी टू सी की सेल है तो। अगर आप निल रिलेटेड, नॉन टैक्सेबल और exempt गुड्स की सप्लाई करते हो तो भी आपको E-Invoice को नहीं बनाना है, चाहे वो आपकी सप्लाई बी टू बी को ही क्यों ना हो। बड़े ध्यान दीजिएगा, ये वाला पॉइंट ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि E-Invoice को कब नहीं बनाना है। तो बी टू सी वाली कंडीशन में E-Invoice को नहीं बनाना है। अगर आप nil related non taxable exempt goods की सप्लाई कर रहे हो, चाहे वो बी टू बी क्यों कर रहे हो, तब भी E-Invoice को नहीं बनाना है। इसके अलावा इंपोर्ट, हाई सी सेल्स और बॉन्डेड वेयर हाउस वाली कंडीशन में भी आपको E-Invoice को नहीं बनाना है। और अगर आरसीएम सेक्शन नाइन फोर जिसके अंदर अगर आप अनरजिस्टर्ड डीलर से गुड्स को परचेज करते हो तब भी आपको उस कंडीशन में आरसीएम एप्लीकेबल वैसे अब है नहीं, और इस कंडीशन में आपको E-Invoice को भी नहीं बनाना है। तो ये थी वो कंडीशन। अगर मोटा माटी ध्यान दें तो समझने वाली बात यह है कि बी टू बी वाली कंडीशन में E-Invoice बनाना है और बी टू सी वाली कंडीशन में E-Invoice नहीं बनाना है। बी टू बी के अगर क्रेडिट नोट डेबिट नोट है तो भी E-Invoice को बनाना है, बी टू सी के चाहे क्रेडिट नोट डेबिट नोट हो तो भी E-Invoice को नहीं बनाना है। एक्सपोर्ट वाली कंडीशन में E-Invoice को बनाना है, इंपोर्ट वाली कंडीशन में E-Invoice को नहीं बनाना है। आरसीएम अंडर सेक्शन नाइन थ्री में E-Invoice को बनाना है, आरसीएम अंडर सेक्शन नाइन फोर में E-Invoice को नहीं बनाना है। आई होप ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। इसी तरीके के प्रैक्टिकल और इंपॉर्टेंट वीडियो देखने के लिए चैनल पर बने रहिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.